बात हीरा बात मोती, बात मर्दों की शान होती है और बात की बात नहीं काम की बात बड़ी मुश्किल से होती है और बात भी उसी की होती है जिसमें कुछ बात होती है। इस बेहतरीन शायरी के साथ मैं अंबालाल चौधरी स्वागत करता हूं आपका AL Classes के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, हम लोग एज का एक चैप्टर जो है वो पढ़ चुके हैं। दूसरा चैप्टर की हम लोग जो शुरुआत करने जा रहे हैं आज वो है हमारा ratio and proportion. Ratio and proportion, अनुपात, अनुपात व समानुपात, ये हमारा दूसरा चैप्टर है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इसकी हमारी जो भी चार से पांच क्लासेज होंगी, इसके बाद आपको ratio and proportion में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपको अभी कुछ भी नहीं आता है, बिल्कुल जीरो से मैं इसको शुरू करने जा रहा हूं, ठीक है। तो देखते हैं, सबसे पहले अनुपात की बात करते हैं। अनुपात होता क्या है आप मुझे बताओ। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल पहले भी बताया था, ये एक आदमी है और इसके ये दो बेटे हैं। एक बेटे को इसने दिए सौ रुपए और एक बेटे को दिए इसने पचास रुपए। अब आपको तुलना करनी है इनकी, तो आप कहेंगे जी एक के पास सौ रुपए हैं, दूसरे के पास पचास रुपए हैं, तो इसके पास जो है वो इससे जस्ट डबल पैसा है। यानी अगर इनको देखा जाए तो ये इसके पास अगर एक होता तो इसके पास दो होता। अनुपात को सीधा सीधा अगर कहा जाए तो हम ये भी कह सकते हैं कि जैसे सात में भाग देना था आपको, सात में आपको भाग देना है मान लीजिए आठ का, तो सात बटा आठ इसको आप लिखेंगे, या इसको थोड़ा सा आप इस तरीके से देख लो कि जैसे चार में आपको भाग देना है पांच का, तो आप चार में भाग दोगे पांच तो ऐसे ही लिखोगे। पांच का जब भाग दोगे इसमें तो ये आएगा पॉइंट पॉइंट एट जीरो, या इसी चीज को आप चार अनुपात पांच भी लिख सकते हो। यानी ये भी Ratio है, ये भी Ratio है, ये भी Ratio है और ये भी Ratio है। ये चारों चीजें जो सामने लिखी हुई है ये इसकी भिन्न वाली फॉर्म है। ये जो है ये इसकी दशमलव दशमलव में लिखा गया है Ratio को, और ये जो है आपका ये अनुपात का जो चिन्ह होता है, ये वाला जो साइन होता है, ये आपका अनुपात का साइन होता है, ठीक है। तो Ratio यही है। अब Ratio मतलब किन चीजों के बीच में हम निकाल सकते हैं, तो Ratio की जो पहली शर्त होती है वो ये होती है कि जैसे मान लीजिए आपसे कहा कि भाई दो घंटे और तीस मिनट इनका आप अनुपात बताइए, तो इनका अनुपात आप नहीं बता सकते। Ratio निकालने के लिए दो समान चीजों की तुलना को ही Ratio कहा जाता है। सीधी सी गणित ये है। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई चीज है एक बीस किलो और दूसरी जो है वो है तीन सौ ग्राम, और आपसे कहा गया कि इनके आप तुलना कीजिए तो इनकी तुलना नहीं की जा सकती, ठीक है। अगर ये किलोग्राम में है तो ये भी किलोग्राम में ही होना चाहिए, <clears throat> क्योंकि देखो यहाँ किलोग्राम से ये ग्राम कटेगा ही नहीं तो इनकी तुलना होगी कैसे। तो Ratio की पहली जो प्रायोरिटी है, पहली जो शर्त है वो यही है कि दो समान चीजों की तुलना को ही हम अनुपात कहते हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि इसके लिए जो जिन दो चीजों की तुलना कर रहे हो वो समान होनी चाहिए, ठीक है। दो समान चीजों की तुलना या दो समान वस्तुओं की या समान चीजों की जो तुलना है इसी को हम लोग Ratio कहते हैं, ठीक है। पहले हम लोग बात कर रहे हैं Ratio की, इसके बाद बात करेंगे हम लोग प्रोपोर्शन की। जैसे आप लोगों को दिया हुआ है ए अनुपात बी और ये है दो अनुपात तीन, इसको और कैसे कैसे लिखा जा सकता है? तो आप कहेंगे सर इसको, इसी चीज को मैं ए बटा बी बराबर दो बटा तीन, क्या ऐसे भी इसको लिख सकता हूं? इस चीज में और इस चीज में क्या कोई फर्क है? इन दोनों में कोई फर्क नहीं है। और कैसे लिखा जा सकता है इसको? और भी कोई तरीका है इसका लिखने का? तो भाई अगर इस तीन को मैं इधर गुणा कर दूं तो ये तीन ए बराबर टू बी, ये चीज, ये चीज और ये चीज, ये सब एक ही है। आप लोग ध्यान रखिएगा इसको। इसके अलावा यहां से अगर मैं और जाता तो भाई इस दो को इसके बटे में लिया था और दो बी को उधर ले जाता, तो ये ए बटा दो और बराबर बी बटा तीन। ये बात, ये, ये, ये और ये, ये सब एक ही चीज है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैं बिल्कुल जीरो से इसकी शुरुआत कर रहा हूं, ठीक है। और देखते हैं Ratio में क्या क्या चीजें हो सकती हैं। ये हमने जान लिया Ratio को। इसके बाद इसमें जो आपसे पूछा जाता है, कई बार पूछ लिया जाता है कि वर्गानुपात ये आपका क्या होता है, ठीक है। वर्गानुपात इंग्लिश में बोले तो इसको बोलते हैं duplicate, duplicate ratio, duplicate ratio. ये क्या होता है? डुप्लीकेट Ratio से मतलब है, जैसे मान लीजिए आपको ए और बी दिया हुआ है, ये तीन अनुपात दो दिया हुआ है और आपसे पूछ लिया परीक्षा में कि इसका डुप्लीकेट Ratio आप बताइए, इसका वर्गानुपात बताइए। तो सिंपल सा काम हमें ये करना है, वर्गानुपात से मतलब है ए का स्क्वायर और बी का स्क्वायर, यानी तीन का स्क्वायर कर दोगे आप तो नौ और दो का स्क्वायर कर दोगे चार, यही इसका आंसर था, ठीक है। ध्यान रखिएगा आप ये बात। ये छोटी छोटी बातें हैं जो कभी कभार आपसे एग्जाम में पूछ लेता है। इसी के साथ वर्गानुपात के साथ एक चीज और, इसी का जस्ट उल्टा, इसी का जस्ट उल्टा वर्ग मूलानुपात। कई बार ये भी पूछ लेता है कि वर्ग मूलानुपात जो है वो क्या होता है, तो इसको हम कहते हैं इंग्लिश में सब डुप्लीकेट Ratio, सब डुप्लीकेट Ratio. अब भाई ये क्या होता है, सिंपल सी बात है। अब <clears throat> पहले वर्ग किया था हमने, अब की बार वर्गमूल कर रहे हैं, तो अब आपको देगा कि ए और बी जो है वो है आपका नौ अनुपात चार। आप बताइए इसका सब डुप्लीकेट Ratio क्या होगा, तो आपको इन दोनों का जो है वो रूट ले लेना था, इन दोनों का वर्गमूल ले लेते तो भाई नौ का वर्गमूल तीन आ जाएगा और ये दो आ जाएगा। तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा, सब डुप्लीकेट किसे कहते हैं और डुप्लीकेट किसे कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। इसके बाद एक और चीज पूछता है आपसे, वो है आपकी घनानुपात। घनानुपात, और अगर इंग्लिश में बोला जाए तो वो है ट्रिप्लिकेट, ट्रिप्लिकेट Ratio. अब ये क्या होता है, जैसा कि नाम से ही इस पता चल रहा है हमें कि घनानुपात यानी हमें घन करना है। अगर आपको ए अनुपात बी जो है वो दो अनुपात तीन दिया गया है और आपसे अगर इसका ट्रिप्लिकेट Ratio पूछा गया है तो आप क्या करेंगे, इसका क्यूब और इसका क्यूब, बस। तो दो का क्यूब होता है आपका आठ और तीन का क्यूब जो होता है वो होता है आपका नौ, सॉरी तीन का क्यूब जो होगा वो होगा आपका सत्ताईस, ठीक है। एक और इसमें पूछ लेता है, वो है घन मूलानुपात। घन मूलानुपात इंग्लिश में बोले तो सब ट्रिप्लिकेट Ratio, सब ट्रिप्लिकेट Ratio. अब आप लोग समझ गए होंगे कि ये क्या होता होगा। भाई जब घन मूल करना है हमें तो अब की बार आपको क्वेश्चन ऐसा देगा, ए और बी जो दे देगा वो दे देगा आपको आठ और सत्ताईस, और आपसे जो पूछेगा वो पूछेगा सब ट्रिप्लिकेट Ratio. तो आप क्या करेंगे, इनका क्यूब रूट ले लीजिए, क्यूब रूट ले लीजिए ए और क्यूब रूट बी। तो ये आठ का क्यूब रूट जब आप लेंगे और सत्ताईस का क्यूब रूट जब आप लेंगे तो ये आ जाएगा दो और ये आ जाएगा तीन। तो ये बहुत छोटी छोटी बातें थी जो आपको ध्यान में रखनी थी। आगे चलते हैं। <clears throat> Ratio में हम लोग क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए आपको दिया हुआ है दो अनुपात तीन, ये ए है और ये बी है, ठीक है। ये आया कब होगा, क्या ये दो अनुपात तीन ही था शुरू में? ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये आया कब होगा तो आप बताओ, क्या अगर ये बीस और तीस होता तो जीरो से जीरो कट जाता तो क्या दो अनुपात तीन आ जाता? अगर ये दो सौ और तीन सौ होता तो दो जीरो से दो जीरो आपका कट जाता तो दो अनुपात तीन हो जाता। ये दो हजार और तीन हजार होता, तीन जीरो से हम तीन जीरो काट देते। ऐसे अगर देखा जाए तो ये छह होता और ये नौ होता तो तीन दूने छह और तीन तीन नौ।
यानी हमारे एक चीज यहां से समझ में आती है कि भाई इस Ratio को किसी से भी हम गुणा कर दें, जैसे यहां दो गुणा तीन था, यहां तीन गुणा तीन था, ऐसे ही यहां दो गुणा दस था और यहां तीन गुणा दस था, ऐसे ही यहां दो गुणा सौ था, यहां दो गुणा सौ था, यहां दो गुणा एक हजार था और यहां तीन गुणा एक हजार है। यानी अगर इन दोनों को किसी भी एक संख्या से गुणा किया जाए तो Ratio पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये बात आप ध्यान रखना, करके देख लेते हैं एक बार ट्राई कि जैसे मान लीजिए ये Ratio था आपका दो अनुपात तीन, मैं दोनों तरफ इसको छह से गुणा कर देता हूं, इसको भी छह से गुणा कर दूं, इसको भी छह से गुणा कर दूं, तो क्या ये कट नहीं जाएगा, हमारा Ratio क्या बच गया दो अनुपात तीन। ये तो बात हो रही थी आपकी गुणा की। अब बात कर लेते हैं अगर दोनों तरफ भाग किया जाए किसी संख्या से तो क्या Ratio पर कोई फर्क पड़ेगा क्या? तो भाई दो के बटे में मैंने छह लिखा और ऐसे ही तीन के बटे में मैंने छह लिखा, क्या इससे कट जाएगा? यानी Ratio पर कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन अगर मैं इसमें जोड़ूं तो भाई दो अनुपात तीन है, अगर इसमें मैंने दो जोड़ दिया और इसमें भी मैंने दो जोड़ दिया तो क्या Ratio अब वही रह जाएगा? पहली बात तो आप ये ध्यान रखिएगा कि ये जो Ratio है इसमें आप जोड़ ही नहीं सकते, क्योंकि ये वास्तविक संख्याएं नहीं है। वास्तव में ये दो सौ हो सकता था, तीन सौ हो सकता था, दो हज़ार हो सकता था, तीन हज़ार हो सकता था। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि आप प्लस और माइनस ये दोनों काम आप नहीं कर सकते, आप भाग दे सकते हैं दोनों तरफ या गुणा कर देते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये Ratio जो आया है वो आया ही गुणा और भाग से ही है। कैसे आया देखो, जैसे मान लीजिए दो लोग हैं, मान लीजिए दो लोग हैं, आप एक के पास दो सौ रुपए हैं, आप दो दोस्त हो, एक के पास तीन सौ रुपए है, और आपने ये कहा कि यार भैया हम जो है मैं देखना चाहता हूं कि अगर अनुपातों में हमारे पास कितना कितना पैसा है, तो मैंने इसको लिख दिया दो गुणा सौ और इसको लिख दिया मैंने तीन गुणा सौ। आप देखो इधर भी गुणा सौ है, इधर भी गुणा सौ है, मैंने दोनों साइड जो है वो सौ का भाग दे लिया। सौ का भाग मैंने जैसे ही दिया तो इस सौ से ये सौ कट गया, यानी ये दो अनुपात तीन, यानी पहले भी इनका अनुपात दो अनुपात तीन ही था, पहले भी इनका अनुपात दो अनुपात तीन ही था, और ये इसका भाई दो में आधा और एक दो का आधा हिस्सा और जोड़ दिया जाए, अगर ये सौ परसेंट है तो ये डेढ़ सौ परसेंट है आपका, अभी भी उसकी स्थिति आज भी वही है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि किसी भी संख्या का गुणा करने से या किसी भी संख्या का भाग करने से Ratio नहीं बदलता है, ठीक है। और इसमें बेसिक बेसिक बातें जो है वो हमारी क्या है, कई बार आपको ऐसा देगा टू ए बराबर थ्री बी, तो इसको कैसे सोल्व किया जाए, सबसे पहले इसको जान लेते हैं हम लोग। तो भाई इसको सोल्व करने का क्या तरीका रहता है, आप ऐसा करो, इस इसका मतलब ये है दो के गुणा में बी और इसका मतलब है तीन गुणा बी। आप ये जो बी है इस बी को इधर ले आओ तो ए बटा बी बराबर हो जाएगा आपका तीन बटा दो।
इसी चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं तीन अनुपात दो, यानी हमने ये देखा कि भाई जो दो का मल्टीपल था वो अनुपातों में दो के बराबर नहीं आया, और जो बी का मल्टीपल था वो अनुपातों में बी के बराबर नहीं आया। तो ऐसे केसेज में ये तो हमने जान लिया इसका बेसिक। आइंदा आप क्या करोगे, जब कभी ऐसा लिखा हो फोर ए बराबर थ्री बी, इस टाइप का कोई भी सवाल आ जाए, आपको क्या करना है, अगर ए Ratio बी पता करना है तो एक बी का अनुपात इधर लिख दो और ए का अनुपात जो है वो इधर लिख दो, यानी ए अनुपात बी जो हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, तीन अनुपात चार। मैं बहुत छोटी छोटी चीजों को यहाँ कवर कर रहा हूं, मैं ये मान के चल रहा हूं आपको कुछ नहीं आता, जिस बच्चे को कुछ भी नहीं आता ये क्लास दिखा दीजिए, इसके बाद वो जिंदगी में कभी नहीं भूल पाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं और क्या क्या इसमें किस किस टाइप के सवाल आते हैं वो और जान लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपको दे दिया ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी बराबर दे दिया आपको तीन अनुपात पांच, इस टाइप का एक सवाल दे दिया आपको, तो आप क्या करेंगे इस केस में, यदि बी दोनों केसेज में बराबर है, देखो आपने एक तो ये तरीका पढ़ा होगा कि ए अनुपात बी अनुपात सी हमें जो पता करना है, मान लीजिए ए अनुपात बी अनुपात सी पता करना होता तो आपने पढ़ा होगा कि ए अनुपात बी पता करें तो दो अनुपात तीन और ये भी तीन अनुपात पांच। जिसको नहीं पता उसको मैं बता देता हूं अभी कि इसको ऐसे करते हैं, ये जो खाली स्थान है इसको इससे भर देते हैं और ये खाली स्थान है इसको इससे भर देते हैं। इन दोनों को जब आपस में गुणा करोगे तो ये आ जाएगा तीन दूने छः, ये आ जाएगा तीन तीन नौ और ये आ जाएगा तीन पंजे पंद्रह। इस तरीके से हम इसको कर लेते हैं। ठीक है, तो इनका अनुपात आ गया छः नौ और पंद्रह। लेकिन दोस्तों ये तरीका सक्सेस तभी होता है जब एक ही संख्या कॉमन हो। जैसे ही दो संख्या कॉमन आएगी ये तरीका फेल हो जाएगा। कैसे होगा अभी मैं बताऊंगा आपको। तो एक तरीका तो इसका ये हो गया, दूसरा क्या हो सकता है, ए अनुपात बी और बी अनुपात सी, ये अगर दो है तो ये तीन है और अगर ये तीन है तो ये पांच है। तो भाई क्या जब ये तीन है और ये पांच है तो क्या इसी पांच को मैं ऊपर भी नहीं लिख सकता था? तो मेरा आंसर जो है वो डायरेक्ट भी आ जाता दो अनुपात तीन अनुपात पांच। यानी जब जो कॉमन संख्या है अगर ये दोनों बराबर हैं तो मेरा आंसर जो है वो बस इस सी को जो है वो डायरेक्ट इसके साथ रख देता मैं। आप यहां से देख लीजिए, चाहे तीन दूने छह, तीन तिया नौ और तीन पंजे पंद्रह। ये बात समझ में आई या नहीं है? ये तो अभी दो थे, <clears throat> इसके बाद ही आपसे तीन तीन भी पूछ सकता है। कैसे? जैसे मान लीजिए आपको एक सवाल दे दिया, ए अनुपात बी जो है वो है आपका एक अनुपात दो, बी अनुपात सी जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपको मान लीजिए तीन अनुपात एक, और सी अनुपात डी जो आपको दिया हुआ है वो दिया हुआ है एक अनुपात तीन। इस तरीके से दिया हुआ है और आपसे पूछ लिया कि भैया बताइए ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी ये आपका क्या होगा। तो इस केस में आप क्या करेंगे, अगर सबको एक ही अनुपात में आपको जमाना है तो भाई ए के नीचे ए, बी के नीचे बी, ऐसे ही ये तीन अनुपात एक और सी अनुपात डी की बात करूं तो ये एक अनुपात तीन आ जाएगा। जो खाली स्थान है उनको उसी के आगे भर दीजिए आप। जो खाली स्थान है, देखो यहाँ खाली स्थान दो था तो इसके जस्ट बगल वाले से भरना है। ये आपको पहला तरीका सिखा रहा हूं मैं, ये तरीका कहाँ फेल हो जाएगा वो भी आपको भी मैं बताऊंगा। ये एक, ये तीन, यहाँ इसके जस्ट बगल में एक और ये भी एक, आप इनको गुणा कर लीजिए, तीन एकम तीन, ऐसे ही तीन दूने छः, ये दो और ये तीन दूने छः, यानी हमारा जो आंसर आ गया वो आ गया तीन अनुपात छः अनुपात दो अनुपात छः। ठीक है, आ, ये तरीका आपने अब तक सीखा हुआ होगा, लेकिन ये तरीका कहाँ फेल होगा अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये तरीका आपका फेल हो जाएगा जब दो चीजें कॉमन आ जाए, ए अनुपात बी अनुपात सी। मान लीजिए ये आपको दिया हुआ है एक अनुपात दो अनुपात तीन, और ऐसे ही आपको बी अनुपात सी अनुपात डी, अगर इसकी बात करूं तो ये आपको दे दिया मान लीजिए चार अनुपात छः अनुपात सात, इस तरीके से दे दिया। और आपसे पूछा है बताइए A B C D, A अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, ये क्या होगा? तो भाई आप लोग यही मत करने लग जाना कि ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी जो है इसके नीचे वापस उतारे एक दो तीन, और इसके नीचे इनको उतार लिया चार अनुपात छह अनुपात सात, यहाँ खाली स्थान को खाली स्थान से भर दिया, ये आ गया तीन, यहाँ खाली स्थान को खाली स्थान से भर दिया चार, ये चार, चार दूने आठ, छह तिया अठारह और सात तिया इक्कीस। आप इसको आंसर सही मान रहे हो, एक बार इस वीडियो को पॉज करके और एक बार खुद सोल्व कीजिएगा। ये हमने निकाल लिया इस तरीके से। अब हम इसका जो बेसिक है वो जान लेते हैं। भाई ये चार है और ये छह है, अगर मैं यहां भी इसको चार और छह बनाना चाहूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इस पूरे को दो से गुणा करना पड़ेगा। अभी मैंने आपको बताया कि आप अनुपात को किसी भी संख्या से गुणा कीजिए, किसी भी संख्या से भाग कीजिए, अनुपातों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये आ जाएगा दो, ये आ जाएगा दो दूने चार और ये दो तिया छह, यानी अगर बी चार हो और सी छह हो तो ए होगा आपका दो, ए बी सी और डी। अगर बी आपका दो हो, सॉरी बी अगर आपका चार हो, सी अगर आपका छह हो, तो डी जो हो जाएगा वो होगा इस केस में सात और ए जो होगा वो होगा आपका दो। अब चेक कर लीजिए क्या ये इसमें भी अप्लाई हो रहा है क्या, इसमें ये सब कटेंगे ही नहीं, आप देखिए इससे कटेंगे ही नहीं। तो आप ये विशेष ध्यान रखना, आपने आज तक सिर्फ ये पढ़ा होगा कि भाई ये जो खाली स्थान है इसको भर देते हैं, लेकिन आपने ये नहीं पढ़ा कि ये तरीका भी कहीं जाके फेल हो जाता है। तो ये तरीका जो है जब एक संख्या कॉमन हो, यहां से आज से आपको क्या बात ध्यान में रखनी है, जब एक संख्या कॉमन हो, एक संख्या कॉमन हो दोनों में, दो अनुपात में अगर एक संख्या कॉमन हो तभी आपको तभी आपको ये जो खाली स्थान भरना है, खाली स्थान भरना है। इसके अलावा अगर दो संख्या कॉमन आ जाए तो आपको खाली स्थान नहीं भरना है, फिर ये तरीका आपका फेल हो जाएगा, फिर इस तरीके से आपको नहीं करना है। ठीक है, ये तो हो गया इसका पहला तरीका, ये हमारा पहला तरीका हो गया। इसमें दूसरा तरीका क्या हो सकता था वो भी जान लेते हैं। देखो आपसे ए अनुपात बी अनुपात सी पूछा है, ए अनुपात बी ये है आपका दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी जो है वो है आपका तीन अनुपात पांच, बी अनुपात सी जो है वो है आपका तीन अनुपात पांच। आप देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों में आपको कॉमन जो दिख रहा है वो दिख रहा है तीन, तो आप इसको बराबर बना लो। अभी इस केस में तो ये ऑलरेडी बराबर था, इसलिए हमें कुछ नहीं करना पड़ा, हमें सिंपल सा यही लिखना पड़ा कि ए बी और सी, अगर बी तीन होता, बी अगर तीन होता तो भाई ए होना चाहिए था दो और सी होना चाहिए था पांच। इस केस में तो हमें कोई दिक्कत ही नहीं आई। लेकिन अगर ये बराबर बराबर नहीं होता तो आप क्या करते, देखो अगर मैं बात करूं ए बी, जैसे मान लीजिए ये था दो अनुपात तीन और अगर बी और सी की बात करूं तो ये था आपका छह अनुपात पांच, ये इस तरीके से था। अब जो चीज कॉमन है, जो चीज दोनों में कॉमन है, इसको आप बराबर बना लीजिए। जैसे अगर यहाँ छह है तो मैं इसको भी छह बनाने की कोशिश करूंगा, तो भाई इसको छह बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको दो से गुणा करना पड़ेगा। जब मैंने इसको दो से गुणा किया तो ए आ गया मेरा चार और बी आ गया मेरा छह। यानी अब मैं लिख सकता हूं कि ए अनुपात बी अनुपात सी जो होगा, अगर बी छह है तो ए इस केस में चार होना चाहिए और सी इस केस में पांच होना चाहिए। ठीक है, पहली चीज हमने ये जानी कि भाई दोनों को ये बराबर थे, बी दोनों केस में बराबर थे। दूसरे में हमने ये जाना कि भाई हमने किसी एक को गुणा कर लिया। अगर स्थिति ऐसी आ जाए कि दोनों में दोनों को गुणा करना पड़े तब क्या करें, देख लेते हैं इसको भी। मान लीजिए आपके सामने एक एग्जाम्पल है, ए अनुपात बी जो है वो है दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी जो है वो है आपके सामने दो अनुपात, दोनों यही मान लेते हैं, ये इस तरीके से। अब देखो इसमें कॉमन क्या है, बी, बी इसमें तीन है, इसमें दो है, तो फिर बराबर कैसे करें इनको? तो इनको बराबर करने का तरीका जो है हमारा वो ये है, अगर इसको मैं दो से गुणा कर लूं और इसको मैं तीन से गुणा कर लूं, क्या बराबर नहीं हो जाएगा? आप इनका एलसीएम लीजिए, तीन और दो का एलसीएम जो आएगा वो आएगा छह, तो इसको दो से गुणा कर दे तो छह आ जाएगा, इसको तीन से गुणा कर दे तो छह आ जाएगा। तो भाई ये हो जाएगा दो गुणा दो, ये चार, ये तीन दूने छह। ऐसे इसको देखें तो तीन दूने छह और तीन तिया नौ। अब आप देखो बी जो है वो दोनों में बराबर हो चुका, तो भाई ए अनुपात बी अनुपात सी ये जो आया, अगर बी छह है तो ये चार होगा और ये नौ होगा, यही आपका आंसर था। ठीक है, ये इसका बेसिक है। और इसको थोड़ा शॉर्ट हम क्या कर सकते थे, कि अगर ए अनुपात बी और बी अनुपात सी आपको दिया हुआ है, ये है दो अनुपात तीन और ये भी है आपका दो अनुपात तीन, तो जो दोनों में कॉमन है, आपने देखो अभी किया क्या, इसको हमने गुणा किया था किससे, दो से, और इसको हमने गुणा किया था किससे, तीन से। यानी यहां से अगर मैं ए को देखूं, ए बी और सी की बात करूं, तो मैंने ए को किससे गुणा किया, ए को मैंने गुणा किया दो दूने चार, दो को दो से गुणा किया। ऐसे ही बी को मैंने देखो यहां भी तीन गुणा दो है, यहां भी दो गुणा तीन है, तो बात एक ही है, तीन गुणा दो करो या दो गुणा तीन करो। अगर सी की बात करो तो भाई ये तीन गुणा तीन है, ये इसका बेसिक है। मैं क्या कर सकता था, इसी चीज को थोड़ी सी शॉर्ट कर देता हूं। मैं क्या करता हूं, अब जब मुझे पता है अच्छे से कि भाई अगर मुझे ए पता करना है दो अनुपात तीन और ये भी दो अनुपात तीन, मुझे पता है अगर मुझे ए पता करना है तो भाई दो को दो से गुणा करना पड़ेगा, यानी मैं इसको इससे गुणा कर देता हूं, ठीक है। अगर मुझे बी पता करना है तो भाई इन दोनों को आपस में गुणा कर लेते हैं, और अगर मुझे सी पता करना है तो इसको ऐसे गुणा कर लेते हैं। तो आज के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि भाई ये ऐसे ऐसे और ऐसे ये क्यों करते हैं, ठीक है। तो अब हम जो सवाल हमारे होंगे उनको डायरेक्ट इसी तरीके से करेंगे। एक दो सवाल हम करके देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक सवाल आपको दिया ए अनुपात बी जो है वो है चार अनुपात तीन और बी अनुपात सी जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपको दो अनुपात तीन। तो भाई ए बी और सी, ए बी जो दिया हुआ है वो है चार अनुपात तीन, बी और सी जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपको दो अनुपात तीन। तो अब आप क्या करेंगे, अब आप सिंपल सा काम ये करेंगे कि भाई ये जो दो है जो दोनों में कॉमन है, पहले इसको इससे गुणा करेंगे, फिर इससे गुणा करेंगे और लास्ट वाले को ऐसे गुणा कर देंगे। तो आपका ए जो आ जाएगा वो आ जाएगा चार दूने आठ, बी जो आएगा वो आएगा तीन दूने छह और सी जो आ जाएगा वो आ जाएगा तीन तीन नौ। अब आइंदा से आपको ये काम करना है। हम इसका बेसिक जान चुके, हमने फिल इन द ब्लैंक वाला वो तरीका भी सीख लिया, लेकिन ये तरीका सबसे बेस्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं। अगर ये दो वाले केस में आए, इस पर हम लोग आगे चर्चा करेंगे। अब और क्या क्या चीजें इसमें हो सकती है और क्या क्या बेसिक बातें हैं जो हमें जाननी है Ratio में और क्या हो सकता है। देखिए जैसे मान लीजिए इसने दे दिया टू ए बराबर थ्री बी बराबर फाइव सी, इस तरीके का एक सवाल जो है वो आपको दे दिया। अब इस केस में आप क्या करेंगे, इसको आप और से कर लो। अगर ऐसा सवाल आपको दे दिया तो आप क्या करेंगे, ये तीनों अभी जो है वो बराबर में है। तो देखो इसका पहला तरीका जो है, पहला तरीका तो ये है कि आप इन दोनों को बराबर कर लो। देखो आज की क्लास में हम लोग क्वेश्चंस पर ध्यान नहीं दे रहे। क्वेश्चंस क्या होंगे, अगर ये बेसिक हमने सीख लिया तो इसके बाद क्वेश्चन में आपको दिक्कत आएगी नहीं, ठीक है ना। ये नींव है, फाउंडेशन है, और मकान की अगर नींव मजबूत हो तो फिर मकान भी बहुत अच्छा बनता है। जब आप बेसिक ही नहीं जानेंगे किसी चीज का तो फिर आपको पता कैसे चलेगा।
एक तरीका तो यह है कि मैं इन दोनों को बराबर कर लेता हूं। भाई टू ए बराबर है थ्री बी, तो यहां से अगर मैं देखूं ए अनुपात बी, अभी मैंने किया कि इस तीन को मैं इधर ले जाता हूं और बी ए को जो है, ए का मल्टीपल जो है वो इधर ले जाता हूं। ऐसे ही अगर मैं इन दोनों को देखता, बी और सी का कंपैरिजन करता, तो थ्री बी बराबर फोर सी, तो भाई ये हो जाता आपका बी अनुपात सी जो होता वो होता चार अनुपात तीन। एक तरीका ये था। अब यहां से आप वही तरीका लगा दीजिए ए बी और बी अनुपात सी, तो भाई ये आ जाएगा आपका तीन अनुपात दो और ये आ जाएगा आपका चार अनुपात तीन। यहां से आप क्या करेंगे, अभी बताया आपको कि भाई इन दोनों का आपस में गुणा, फिर इन दोनों का और फिर इन दोनों का, तो चार तीय बारह, चार दूने आपका आठ और तीन दूने छः। इसको और काट लेते हैं, दो से कट जाता तो छः अनुपात चार अनुपात तीन, ये हमारा आंसर हो जाता। ये था इस सवाल को करने का पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, दूसरा तरीका जान लेते हैं हम लोग। आप अभी हमने सीखा कि अगर सब में थ्री बी बराबर फोर सी, अगर इन सब में किसी भी संख्या, एक संख्या का भाग दिया जाए तो क्या इस पर कोई प्रभाव पड़ेगा? भाई अभी हमने जाना कि अगर मैं इसमें, इसमें और इसमें अगर एक बराबर संख्या का भाग दे लूं तो क्या इस पर कोई प्रभाव पड़ेगा? तो नहीं पड़ेगा। भाग देने से और गुणा करने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो आप एक बार बताइए मुझे कि ऐसी कौन सी संख्या है जो दो से तीन से और चार से तीनों से कटती है? तो ऐसी संख्या है इन तीनों का एलसीएम। तो एलसीएम क्या होगा भाई, चार तीन बारह, इसमें भी बारह का भाग दे दूं, इसमें भी बारह का भाग दे दूं और इसमें भी बारह का भाग दे दूं। अब क्या हो जाएगा, यहां से ये कट जाएगा इससे छह बार, ये तीन चौक बारह और ये चार तीन बारह, यानी हमारा यहां से आएगा ए बटा छः बराबर बी बटा चार और बराबर सी बटा तीन। आप देखो यहां से भी आंसर आपका, भाई अभी जो हमने एक चीज सीखी थी, अगर आप देखो हमने यहां से ये सीखा था कि ए के बटे में, इसमें नहीं था, एक चीज अभी जस्ट हमने की थी, ये रहा, देखो अभी हमने पढ़ा था कि अगर ए के बटे में कोई चीज है, ए के बटे में अगर कोई चीज है तो वो ए का अनुपात है और बी के बटे में कोई चीज है तो वो बी का अनुपात है। बस यही कंसेप्ट हमारा यहां काम कर रहा है। ये जो अभी लास्ट सवाल जो था जो हम कर रहे हैं उसमें यही कंसेप्ट है।
ये देखो कि ए के नीचे जो है वो ए का अनुपात है। अगर इसी चीज को आपको अनुपातों में लिखना हो तो आप लिखेंगे छह अनुपात चार अनुपात तीन, ठीक है। ये हमारा दूसरा कंसेप्ट हो गया। लेकिन अगर हमें एग्जाम में करना है इसको और थोड़ा हम फास्ट चाहते हैं तो आप क्या कर सकते थे, आप ये कर सकते थे, ये जो टू ए टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी है, तो अगर आपको ए पता करना है, हमें ए अनुपात बी अनुपात सी पता करना था, आपको अगर ए पता करना है तो आप इन दोनों को गुणा कर दीजिए, चार तीन बारह। बी पता करना है तो बी को छोड़ दीजिए, जैसे अभी शादियों का सीजन चल रहा है, दूल्हे और बाराती की बात करें हम, तो बी को अगर पता करना है तो बी दूल्हा है, बाकी सारे बाराती है। अगर ये तीन होते तो हम तीन को गुणा कर देते। अभी करेंगे एक एग्जाम्पल ऐसा भी। तो भाई यहां से अगर बी पता करना होता तो हम क्या करते, दो चौक आठ, और ऐसे ही सी पता करना होता तो सी को छुपा लेते, बाकी दोनों को मल्टीपल को गुणा कर देते, तीन दूने छह। यहां से देखो आप अगर दो से काट ले तो दो दो छंग बारह, दो चौक आठ और दो तिया छह, अनुपात हमारा क्या आ गया, छह अनुपात चार अनुपात तीन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। बस ये आज की क्लास जो है इसमें हम लोग इसका बेसिक जानेंगे, इसके बाद हम लोग इसके सवाल करेंगे, लगभग सत्तर अस्सी सवाल हम लोग करेंगे, इसके बाद जिंदगी में कभी दोबारा दिक्कत आनी नहीं है, ठीक है। अगर यही तीन होते, टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी बराबर सिक्स डी, ये अगर इस तरीके से होता तो हम क्या करते, देखो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि टू ए बराबर अगर मैं थ्री बी करता तो ए अनुपात बी जो आता है यहां से वो आता आपका तीन अनुपात दो। अगर थ्री बी बराबर फोर सी होता और इससे मैं बी अनुपात सी पता करना चाहता तो ये हो जाता मेरा चार अनुपात तीन। ऐसे ही अगर फोर सी बराबर सिक्स डी है और यहां से मैं सी अनुपात डी पता करना चाहता तो वो हो जाता मेरा छह अनुपात चार। ये तीन अनुपात दो भी लिख सकता हूं इसको मैं। अब मेरे पास आ गया ए अनुपात बी और बी अनुपात सी और सी अनुपात डी। तो भाई ए बी जो है, ए बी सी और डी है। ए और बी जो है वो है तीन अनुपात दो, बी और सी जो है वो है आपका चार अनुपात तीन, और सी और डी जो है वो है आपका तीन अनुपात दो। तो भाई अगर मैं इस बी को केवल दो से गुणा कर दूं, यहां भी दो से गुणा कर दूं, तो ये हो जाएगा आपका छह और ये हो जाएगा चार। अगर ये छह है, अगर ए बी सी डी की मैं बात करूं, अगर ए बी सी डी की मैं बात करूं, ए अगर छह है तो बी आपका चार होना चाहिए, और अगर बी चार है तो सी आपका तीन होना चाहिए, और अगर सी तीन है तो फिर डी आपका दो होना चाहिए। यहां से हमारा आंसर निकल कर आएगा ये। एक तरीका तो ये था। दूसरा तरीका क्या हो सकता था, अभी हमने जाना कि आप कोई भी ऐसी संख्या जिसका इन सब में भाग चला जाए, वो कर लीजिए आप। तो आप क्या करेंगे भाई, छः चार तीन और बारह दो, इन सबका एलसीएम क्या होगा, तो वो होगा बारह। तो बारह से भाग दे लीजिए आप सीधा सीधा, क्योंकि भाग देने से अनुपात चेंज नहीं होता है। तो भाई ये छह बार, ये चार बार, ये तीन बार और ये आपका दो बार। यहाँ से ए अनुपात बी अनुपात सी और डी, ये जो आएगा ये आएगा छह अनुपात चार अनुपात तीन अनुपात दो। क्या यही अनुपात हमारा पहले आया था? बिल्कुल यही अनुपात हमारा पहले आया था। तरीके बदलने से आंसर पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। एक तरीका और आखिरी वाला, मैंने अभी जो आपको दूल्हे बाराती वाला बताया कि अगर आपको ए का अनुपात पता करना है, ए बी सी ओ डी, आपको ए का अनुपात पता करना है तो ए को छुपा लीजिए, बाकी तीनों को गुणा कर दीजिए, यानी तीन तीन गुणा चार गुणा छह। अगर आपको बी पता करना है तो बी को छुपा लीजिए, बाकी तीनों को गुणा कर दीजिए, तो छह गुणा चार गुणा दो, क्या आ जाएगा छह गुणा चार गुणा दो। अगर आपको सी पता करना है तो सी को छुपा लीजिए, बाकी तीनों को गुणा कर दीजिए, दो गुणा तीन गुणा छह, दो गुणा तीन गुणा छह। अगर आपको डी पता करना है तो डी को छुपा लीजिए, चार गुणा तीन गुणा दो, ये आ जाएगा आपका चार गुणा तीन गुणा दो, चार गुणा तीन गुणा दो। ठीक है, अब क्या कर सकते हैं हम, दो गुणा तीन गुणा छह, और ये था डी जो था वो था आपका, डी को छुपा लिया हमने, दो गुणा तीन गुणा चार, दो गुणा तीन गुणा चार। जो जो चीजें कट रही है उनको काट दो। देखो चार इसमें भी है, चार इसमें भी है, चार इसमें नहीं है तो भाई दो दूने चार, दो दूने चार, दो से दो कट गया और दो से दो कट गया, फिर दो एकम दो, दो एकम दो, दो तिया छः और दो दूने चार। तीन भी है क्या सब में? देखो तीन एकम तीन, तीन दूने छः और तीन से तीन कट गया और तीन से तीन कट गया, यहां बचा आपका छः और यहां जो बचा ये बचा दो दूने चार। ऐसे ही अगर मैं यहां देखूं तो ये बच गया तीन और यहां बच गया आपका दो। क्या अनुपात पर कोई फर्क पड़ा क्या? अनुपात छह अनुपात चार अनुपात तीन अनुपात दो था, यहां भी यही है, यहां भी यही है, यहां भी यही है। ये इसके तीन तरीके हैं। आज एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था, कल हम जो है वो इस पर बेहतरीन बेहतरीन सवाल करेंगे और जानेंगे समानुपात क्या होता है। सारी चीजें मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा। आपको कोई ना तो कोई कोर्स परचेज करने की जरूरत है ना कुछ और करने की जरूरत है, आप बस चैनल पर बने रहिए, इसको आप शेयर कीजिए जितना ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकते हैं। ठीक है, thank you so much.